In this video, we will do the chapter pair of linear equation in two variables. तेकि यह 10th standard का chapter है और और अलड़ी मैंने इस chapter के 3.1 और 3.2 जो है अलड़ी अप्लोड किये भी है. उसके link मिल जाएगा आपको नीचे description box में. अभी मैं 1.3 को complete करूँगा इस video में. तो पहले करेंगे किया, सबसे पहले मैं बता हूँ भी what are the different method to solve the linear equation, pair of linear equation. कौन से method के बात करा हूँ? जैसे substitution method, elimination, cross multiplication, तो उनके बारे में बात करेंगे. और बाद में मैंने क्या किया, समा explanation के बाद में 3.3 का solution प्रोवाइड करें. So let me start. तेकि मज़ेदार चीज़े सबसे बड़े, ज़्यादा यूज होने वाला चैप्टर है ये, बदल सोल करने में. हमारे पास टोटल बच्चों को हम 3 methods समझाते हैं. एक पहला method है, substitution method. खुद नाम ही कहता है कि value substitute करके आंचो निकालते हैं. दूसरा method, elimination method. मेरा favorite method है, मैं अभी भी as a teacher इसी को follow करता हूँ. cross multiplication सिरे पढ़ाते हैं, मैंने इसका use है, वो rarely देखा है, ना के बरावर. आपको अगर कोई नहीं कहाँ जाए तो बच्चे भी use नहीं करते हैं. तो सबसे पहले substitution method क्या है? देखिए, वर्ड खुद substitute कहने के लिए कह रहा है. अगर हमारे पास दो equation है, मालो, first equation और second equation, यह दो equation है. हम किसी एक equation में, एक variable की value निकाल के दूसरे में put करते हैं. कैसे? यह जो x minus y is equal to 4 है, इसको मैं क्या करता हूँ? एकस की value निकालेता हूँ, y को transpose करेंगे, तो 4 प्लस में y यह आ गया. अब मैं इसको अगर put कर देता हूँ, first question में, first equation में, sorry, तो put in equation 1, तो यह substitute कर रहा हूँ मैं, क्योंकि substitute कर रहा हूँ तो मैं x plus y is equal to 10 है न, तो in place of x ना मैं यह वाली value put कर रहा हूँ, इसलिए इसका नाम जो है, वो substitution method पड़ा है, मैंने x की जगे पर 4 plus y रखा, और आप देखोगे, तो y plus y तो like time है, तो 2y हो जाएगा, और यह plus में 4 हो जाएगा, अब एक variable होता है, वो बड़ा easy होता है, कैसे, इस 4 को अगर मैं transpose कर देता हूँ, तो यह 2y is equal to 10 minus 4 आजाएगा 6, और y is equal to, यह 6 आगे न, तो y is equal to क्या हो जाएगा, 6 divided by 2, 3 आगया, इस तरह से value substitute करने को जो है, वो substitution method कहते है, मज़ेदार तो मुझे elimination method, अच्छा यह तो y निकला है, अब आप y में definitely अगर मैं इसको आपको कहूँ कि य की जगह पर मैं आगर रहा है, यहाँ पर value रख देता हूँ 3, तो x plus 3, 10 कब होगा, तो यहाँ से x की value आजागी 7, तो 7 x की value आगी, यह जो method मैंने आपसे discuss किया ना, इसको हम first exercise याने की 3.3 में करेंगे, next exercise में elimination method करेंगे, अच्छा आपको अगर कोई method mention नहीं करता है ना, so go for this method, आप बोलोग सरा, इतना ज़ादा आप क्यों educate कर रहे हैं इसके लिए, यह बोर्ट time बचाता है, पर क्यों x plus y is equal to 10 है, और x minus y is equal to 4 है, अब हम क्या करेंगे, इन दोनों equation को add करें या subtract करें, क्यों कर रहे हैं, किसी एक variable को eliminate करने के लिए, आपने note कि यह दोनों का eliminate हो जाते हैं, अगर इनको add कर दें तो, तो देखिए एक line में answer आगे, 2x is equal to 14, और x की value 7 आगी, यहाँ पे भी 7 निकाला था, इधर भी 7 निकाला था, यह 7 अगर मैं यहाँ put कर देता हूँ, किसी भी equation में put करो, 7 minus y is equal to 4, तो y की जो value है न, वो 3 आजाती है, मैंने दो method आपको करें हैं, इसको detail में भी मैं ले लूँगा, next video में, अभी जो हमारा concentration होगा न, वो substitution method होगा, लेज़े पहले exercise के questions कर लेते हैं, 3.3 exercise है, उसके जितने भी question है, वो आपको substitution method से करने हैं, अगर लिखा आता है substitution method, तो आपको वही method फोलो करना होता है, easy method है, तो यह पहला का मैं question देखते है, equation 1 और equation 2 लेग लेजी, किसी भी एक equation से variable x, y की value निकाल के दूसरे में put करने हैं, कैसे, for example मैं इससे भी कर सकता हूँ, यह x मैंने यहाँ पे रखा, y को उदर transpose करा, 4 प्लस मैं y बना, अब यह जो है ना मैं put कर रहा हूँ, put in equation 1, equation 1 मैंने इसको consider किया, पहले मैं लिख भी लेता हूँ, x प्लस y is equal to 14 है, x की जगे पे मैं 4 प्लस y रख रहा हूँ, यह है 4 प्लस y, प्लस y is equal to 14, तो देखिए y प्लस y यहाँ पे क्या है 2y आगया, और इस 4 को मैं transpose कर देता हूँ, तो 14 मैंने 4 करेंगे तो 10 आगया, 2y अगर 10 आया है, तो y की value कितनी आगया, 5, यह यहाँ तक complete नहीं है, हमें किसी भी एक equation में, यानि कि मैं इसमें भी put कर देता हूँ, for example, अगर मैं x की जगे पे, x की value मुझे नहीं पता, y की जगे पे मैं यहाँ से क्या put कर देता हूँ, 5 पुट कर देता हूँ, तो मुझे x की value मिल जाती है, 14-5 और आँच और आगया 9, x और y निकालने के बाद आपको एक suggestion देता हूँ, कि cross check कर लीजिए, कि 9 प्लेस में 5, 14 आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, क्या 9-5 करने पे 4 आ रहा है, बिल्कुल 4 आ रहा है, अकेला ऐसा chapter है, जिसमें on the spot आप check कर सकते हो, whether your answer is right or wrong, I hope यह आपको समझ में आया होगा, एक और question ले लेते हैं, तेकि मैं आगे ना आपको कहूँगा कि पहले आप कर लीजी, फिर video प्ले कर लीजी, आपने note करा, यहाँ fraction आ गया, यह denominator आ गया, मेरा मानना है कि denominator सबसे पहले रिमूव करते हैं, कैसे रिमूव करें, 3 और 2 है ना, यह equation नहीं, पहला काम है equation 1 और equation 2 नाम दे लेना, correct, तो मेरा काम है कि इसका denominator हटाता हूँ, फिर मेरे लिए easy हो जाएगा, तो denominator कैसे 3 और 2 का LCM निकाला 6 आ गया, मैं 6 को both side multiply करता हूँ, तो यहाँ पर लिख देता हूँ, multiply both side by 6, देखिए आप LCM से भी कर सकते हो, मैंने 6 से multiply कर क्यों रहा हूँ, क्योंकि इस से multiply करने से, मेरा जो denominator है ना, वो रिमूव हो जाएगा, एक ही purpose है, और दोनों तरब क्यों करते हैं, to maintain the balance, 6 से multiply करेंगे, तो 6 इसके साथ भी multiply होगा, 6 multiply by S by 3, 6 इसके साथ भी multiply होगा, 6 multiply by T by 2, और यह तो 36 हो गया, अगर आपने ध्यान दिया हो, यह आपका cut हो रहा है, 3 1 जा 3 2, यह 2S बना आपका, 2 1 जा 2 3, यह आपका 3T बना, यह equation आपकी 2 मान लेता हूँ, अब question देखिए हमारा वही, अब मैं यहाँ सुरू करूँगा, denominator हटाने से मेरे लेजी हो जाएगा, इसमें से मैं S की value निकाल लेता हूँ, और T को transpose करूँगा, तो 3 प्लस T आ गया, यह जो S की value होना, मैं इसको put करने वाला हूँ, इसमें, तो यहाँ पे लिख देता हूँ, put S is equal to 3 plus T, यह मैंने put करा, तो यहाँ पे मैंने रखा 2, और 3 plus T यहाँ रखने के बाद, यह 3T रखा, 36 answer आ गया, 2 into 3, 6, 2 into T, 2T, यहाँ से मुझे T की value मिलेगी कैसे, अगर आप देखो, यह दोनों like time है, इनकी जगे पे मैंने 5T रखा, और यह जो 6 है ना, इसको मैं transpose कर देता हूँ, यहाँ पे, 36 minus 6, यह 30 आ गया, तो यहाँ से T मुझे आ गया, 30 divided by 5, यानि की 6, T की value 6 अगर यहाँ आ जाती है, तो मेरा जो next है, कि भई S कैसे निकालें, तो यहाँ से ले लेते हैं S, तो S हो जाएगा 3 plus में T, यानि की 3 plus में मैंने 6 करा, तो S की value यहाँ पे 9 आई, अगें मैं बार बार एक चीज़ पर कहता हूँ, अभी यह जो T और S की value आईगे न, चेक कर लीजिए, क्या यह सही है, यानि की 9 minus 6 करके देखा, वाकि भी 3 आ रहा है, दोनों एक्वेशन फुल्फिल होने चीज़ ए, 9 by 3, ठीक है, और 6 by 2, 9 by 3, 3 होता है, और यह भी 3 होता है, तो बिल्कुल 3 plus 3, 6 आ रहा है, क्रोज चेक कर लेते हो, तो 100 परसेंट आपके आंसर करेक्ट ही होगा, थर्ड पार्ट ले लेते हैं, देखें, अगेन बार बार यह कह रहा है, सब्स्टिटूशन मेथर से कड़ो, यह equation 1 ले ली मैंने, अब equation 2 जब मैं देख रहा था, तो मैंने देखा तो यह इसमें यह सारे नंबर है ना, अगर किसी वेरिबल नंबर से डिवाइड होते हैं, सारी टम्स, तो वी कें डिवाइड, तो मैंने इसको डिवाइड करने की सोची, या फिर यहाँ पे आप डिवाइड, equation 2 by 3, आप उसरा आपने क्यों डिवाइड किया, यह सिंपलर बनाने के लिए, जब देखा, तो यह हो गया 3x, 3x कैसे बना, 9 मैं लिख देता हूं, आइस लिखना ज़ादा बढ़िया, इसके नीचे भी 3 आएगा, 3y के नीचे भी 3 आएगा, और 9 अपन 3 भी, तो यह बन जाएगा, 3x माइनस y इसकोल टू 3, अगर आप देखो, तो यह तो पहली equation नहीं बन गी, 3x माइनस y इसकोल टू 3, यह अब इसका मितलब पहली equation, और दूसरी equation बराबर है, तो दोनों के दोनो equation क्या है, एक दूसरे के उपर, superimpose कर रही है, superimpose का मतलब कोइंसिडेंट हो रही है, और coincident हो रही है, तो आपको मैंने पिछले exercise में बताया तो था, how many common points are there, तो यहाँ पे तो infinites का होगे, अगर आप से simple में का हो, तो हमसे पूछाते हैं कि solve करना हो, तो यह solve करने का सिदात है, infinite solution are there, आप लिख दोगे, infinite solution are there, अच्छा वो question में क्यों लिखोगे, क्योंकि यह तो बरावर होगे न, आपको पिछली उसमें बताया था, a1, a2, अगर b1, b2, अगर c1, c2 के यह तीनों बरावर हैं, तो इसका meaning है, कि भई, line जो है, इसका meaning यह है, कि भई, जो line है, वो एक दूसरे के उपर super impose कर रही है, और इसका answer, इतना infinite लिख के छोड़ दोगे आप, अगर आपने दिहान दिया होगा, यह decimal है, और कुछ नहीं इसमें, पहला काम है equation 1, और equation 2, consider कर लेना, अब वही है, क्योंकि अगर मेरे को यह कहता नहीं, solve करो, तो मैं तो elimination करता, लेकिन इसने substitution का है, तो लीजी substitution से करते हैं, सबसे पहला काम है, 1.3-0.3y रखा, मुझे तो x की value चीए, तो 0.2 को भी transpose कर देते हैं, 1.3 0.3y और इसके नीचे जो है 0.2 रखा, यह value मैं put कर देता हूँ, यहाँ पे, put x is equal to, क्या put कर रहे हैं second equation में, x की gap पे मैं put कर रहा हूँ, 1.3 0.3y और divided by 0.2, देखिए थोड़ा complex ज़रूर हो रहा है, लेकिन इसके अलावा कोई solution और है भी नहीं, करना ही पड़ेगा आपको, तो लीजिए, इसकी जगह पे रखते हैं, 0.4 बाहार रखा, और 1.3 0.3y और 0.2 रखा, correct, 0.5 as it is रखा मैंने, और यह होगए 2.3, अब simplify करते हैं, अगर आप देहान दो, तो यह ब्रेक, यह जो है न, 0.2 यह वन जा और यह 2 जा यह न की 2 आ गया मुझे पहलो, ओके, अब हम 2 multiply कर देते हैं, यह 2 आ जाएगा, इस bracket के बाहर में लीजिए, मैंने बाहर लिख दीजिए, और प्लस का साइन, यह 0.5 y, और यह होगए 2.3, इसको मैंने inside multiply किया, inside multiply हो जाएगा, 2.6, इसको मैंने inside multiply किया, 0.6 y, और यह हो जाएगा, 0.5 y is equal to 2.3, simplify कर देखिए, इन दोनों को अगर simplify करते हैं, तो यह आजाएगा, minus का 0.5 y, और यह 2.6 को अगर मैं यहाँ पे transpose कर देता हूँ, तो यह हो जाएगा, 2.3 minus में 2.6, तो minus करा तो 0.3 minus का ही आएगा, और मेरे पास minus का 0.1 y है, y की value मेरे पास आई, 0.3 divided by minus 0.1, simplify कर मैंने से minus cancel, 3 आगया, यहनकि y की value मेरे 3 आगया, उसके बाद मुझे क्या करना है, इस y के value मैं यहाँ पूट करता हूँ, इस equation में क्या करता हूँ, put y is equal to 3 in above equation, यह जो यह above equation है, इसको पूट कर देता है, तो यह हो जाएगा, x equal to 1.3 minus 0.3, और यहाँ पर मैंने 3 रख दिया, divided by किसके किया है, 0.2 से, 1.3 minus 0.9, और यह 0.2 आगया, 0.4 को 0.2 से करा, तो 2, यहनि की x की value मुझे 2 मिल गया, आई होप यह आपको समझ में आया होगा, फोर्थ पार्ट के बाद, फिक्त ले लेते हैं, ओके, अब question 1 का 5 कर लेते हैं, पहला का में equation 1 और 2 मार्क कर लेना, आई होप आप आमने कर लिया, अब इसमें किसी भी एक equation से, मालूम इजे मैं, x जो root x है, इसको मैंने एक तरफ रखा, और यह minus का root 3y हो गया, आप बोलों किसर माइनस का कैसे हो गया थे, कि यह अगर transpose हो गया तो minus हो जागे, तो 0 minus करोगे तो minus का आया, यहां से x की value कि आजागी, minus root 3y upon root 2y, यह जो value है ना, मैं put करने वाला हूं second में, तो मैं लिख देता हूं, put in equation 2, जब मैंने equation 2 में put करा, तो root 3, और जहां जहां x था ना, उसकी जगवे लिखा, minus root 3 upon root 2y, और minus root 8 is equal to 0, simplify करते हैं, इनको multiply करेंगे, तो यह answer हो जाएगा, minus का root 3 into root 3, तो 3 होता 3y, और यह root 2 हो गया, root 8 upon 1 is equal to 0, यह y है, अब दिखिए, आपको next मैं बताऊं कि, मुझे क्या करना है, lcm लेना है, root 2 को मैं उपर नीचे, multiply कर देता हूं, इसको एक minute, यह जो मेरा है ना, यह इसको root 2 को मैं उपर नीचे, क्यों multiply कर रहा हूं, lcm दोनों का बराबर करने के लिए, तो यह हो गया 3y, root 8 और root 2 करेगा ना, तो root 16 हो जाएगा, यह y, root 16 4 होता है, और यह root 2 हो गया, यह 0, root 2 को वहाँ बेज देते हैं, जब इसको हम transpose करेंगे, तो यह right side तो 0 बन गया, minus 3y, root 16 है, वह 4 बन गया, अब आपने कुछ नोट करा हो, कि वहिए यह तो minus 7y is equal to 0 आगया, y की जो value है यहाँ पे, वह 0 आगी, क्यों आगी, क्योंकि y 0 होगा, तो ही यह expression 0 हो सकती है, अब y की value अगर हम मैं put कर देता हूं, for example, इसी में put कर देता हूं, यह equation 3 ले लेता हूं, यह इसी में put in equation 3, तो equation 3 में जब मैंने put करा, x is equal to minus root 3 upon root 2 into y, तो यह भी 0 बन गया, तो मेरा इस question में x और y की value 0,0 हो गई, I hope यह आपको समझ में आया होगा, ओके अभी question 1 का 6th part कर लेते, तेकि पहला step है, कि इनको equation 1 और equation 2 मार कर लिया, अब दूसरा step क्या है, कि मुझे इने denominator हड जाते, दो LCM लेके कर लो, तो इन दोनों का LCM कितना आता है, 6 आता है, अगर यह 6 आता है, तो यह 2 है, तो मुझे उपर नीचे इसको 6 बनाने के लिए, उपर नीचे 2 से करना पड़ेगा, तो यह हो गया, 3, 3 जा, 9X माइनस में 10Y, और is equal to minus 2, इसको यहाँ बेज देते हैं, 9X माइनस 10Y, और minus 2 को यहाँ बेज देंगे, तो minus, यह equation बनगी, मेरी पहले वाली, बिना denominator के, इसमें भी अगर आप LCM ले लेते हैं, तो LCM तो 6 आता है, तो यहाँ पे 6 आ गया, तो इसको 6 बनाने के लिए क्या करेंगे, यह हो जाएगा, 2 से उपर नीचे multiply, इसको 6 बनाना है, तो उपर नीचे 3 से multiply, तो यह हो जाएगा, 2X प्लस में 3Y, और यह हो जाएगा 13 by 6, देखिए 6 से 6 cancel हो गया, हमारी equation बनागी, 2X प्लस 3Y is equal to 13, यह तो हो गया, denominator हटार नहीं बाद, अब question यहाँ से हम solve करना start करेंगे, सबसे पहला काम क्या करेंगे, minus 10Y को transpose कर देते हैं, तो minus, इसको equation 1 लेना ज़्यादा बैटर है, तो मैं उपर वाला जो है, equation 3 ले लेते हैं, इसको equation 3 ले लेते हैं, इसको equation 4 ले लेते हैं, 9 minus 10Y को वहाँ पे transpose किया, तो यह हो जाएगा, प्लस का 10Y, ठीक हैं, अब इसको put कर देते हैं, X की value निकाल के put करते हैं, तो लीजे सबसे पहले मैं, X की value निकाल लेता हूं, यहां से X आ जाएगा, minus का 12 plus 10Y, divided by 9, इसको put कर देते हैं, put in equation 4, इसको मैंने equation 4 माने हैं, तो लीजे यह हो जाएगा, 2, और जहां जहां X है, तो minus 12 plus 10Y, divided by 9, और plus में 3Y is equal to 13, देखिए इसी को मैं आगे simplify करके बताता हूं, 2 से multiply किया, यह हो जाएगा, minus का 24, plus का 20Y, और यह 9 है, यहां 3Y, अब नीचे 1 है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, denominator जो है न, उसको 9 बनाने के लिए, इस case में भी मुझे, उपर नीचे 9 से multiply करना पड़ेगा, तो minus 24, plus 20Y, plus 27Y, और पूरे का हो जाएगा 9, और यह हो जाएगा 13, इन दोनों को simplify किया, 47Y, minus का 24 लिखना पड़ेगा, इसकोल टू, यहां पर इसको transpose किया, तो यह हो जाएगा, 10, 117 हो जाएगा, अब देखिए next करेंगे, तो इसमें minus 24 को मैं वहां ले जाता हूँ, तो यहां I think, 47Y is equal to 117, plus 24, right, 47Y is equal to यह हो जाएगा, 141, Y हो जाएगा 141 upon 47, Y की value 3 आ जाती है, देखिए अगर Y की value 3 आ जाती है, और इस case में अगर हम X की जगह पे, यानिकि 3 put करते हैं, तो इस case में Y 3 आ जाता है, और X की value 2 आ जाती है, यह मैं आपको solve कर देता हूँ, कैसे 2 आई, इसमें आप solve कर लीजिए, मैंने वहां पे, जहां जहां पे Y था, वहां पे 3 put, 10 into 3, और 9 से divide किया, तो 30 और 30 में, अगर आप note करें, 18 18 by 9 2 आता है, I hope मेरा answer correct है, with this our question 1 is over, next question कर लेते हैं, okay, आप question 2 कर लेते हैं, important question mark कर देता हूँ, इसको copy bar exam में आया हुगा है, तिक ही question कह रहा है, कि इनको simplify करना है, this is first linear equation, this is the second linear equation, और हमें कहे रहे हैं, M जो है वो निकालना है, M तो तब निकल सकता है, जब यहाँ पे हम X और Y की value पूट कर दें, X और Y की value कहां से आएगी, इन दोनों equation से आएगी, तो लिख लेता हूँ, सबसे पहले मैं इस equation को ले लेता हूँ, 2X प्लस 3Y इक्वल टू 11, इसको मैं पहला काम equation 1 मार कर लेता हूँ, यह जो equation है, इसको मैं 2X मार कर लेता है, इसको equation 2 मार कर लेते हैं, लेकिन 2 मार करने से पहले आपने ध्यान दिया, मैंने एक चीज पिछले में बताई थी, यह तीनों term है ना, यह किसी एक नमबर से divide होती है, आपको वो divide कर लेना है, तो divide both sides by 2, आप बोलोगे सर क्यों करना है, क्योंकि इससे यह छोटे terms बन जाएंगी, यानि कि 2X को 2 से divide करोगे, X आ जाएगा, minus 4Y को भी 2 से करा, minus का 2Y बनेगा, इसको बाकरा, तो minus का 12 आएगा, इसको मैंने second equation माल दिया, अब यह तब ही division हो सकता है, जब तीनों terms के coefficient divide होते हूँ, अगर 2 होते हैं तो हम divide नहीं कर पाते हैं, अब मैं क्या करूँगा, substitution method हमें करना है, तो यह जो minus 2Y है, मैं इसको वहाँ बेज देता हूँ, X को मैंने रखा, तो minus 2Y वहाँ जाके plus का हो गया, और यह minus का 12 as it is है, इसकी value को मैं first में put कर देता हूँ, यानि कि, अब मैं यह जो आया है ने X की value, इस X की value को मैं put कर देता हूँ equation 1 में, so in equation 1, put X is equal to 2Y minus 12, तो जहां जहां पे X है, तो 2X है, तो 2X 2Y minus 12 कर लिया मैंने, plus का 3Y है, यह as it is लिख दिया, and this is equal to 11, अब हमारा काम है कि इसको simplify करते हैं, 2 इससे भी multiply होगा, 2, 2 is a 4Y, 2 यहां भी multiply होगा, minus का 24, और यह plus का 3Y as it is, this is equal to 11, यह दोनों like term है, 4 plus में 3, 7Y हो जाएगा, और minus 24 को वहां पर transpose कर देते, तो 11 plus 24 करोगे, so that is equal to 35, अब हमारा काम है Y निकालना, 35 को मैंने 7 से divide किया, 5 जो है, वो Y के value आगी, agree? अब यह जो Y के value 5 आई है, मुझे क्या करना है, X के value निकालनी है, तो इस equation में, यानि कि इसको नाम दे लेता हूँ, third equation, in equation, third, put X is equal to, इसमें मैं X is equal to, चरी, यह Y के value निकालनी है, तो मैं यहाँ पे, put Y equal to 5 जो आया है न, वो put कर देदा हूँ, फिर X निकल आएगा, तो X is equal to 2 into Y की जगह पे, जहाँ जहाँ Y है, मैंने 5 put करा, X is equal to 10 minus 12, और X की value यहाँ पे minus 2 आगी, मेरे पास X की value आगी यहाँ से, और यहाँ Y के value भी है, इन दोनों का use करके, मैं M निकालूंगा, यानि कि अभी मैं क्या करने वाला हूँ, कि यह जो M है न, equation के Y is equal to M X plus 3, इस equation में, put जहाँ जहाँ पे X है, minus 2 put करने वाले हैं, जहाँ जहाँ पे Y है, 5 put करने वाले हैं, तो Y की place पे मैंने 5 put करा है, M और यहाँ पे minus 2 और plus का 3, तो अब एक काम करते हैं, यह simplify करते हैं, तो यह हो जाएगा minus का 2 M plus 3, minus 2 M को मैं यहाँ ले आता हूँ, प्लस का 2m बन गया 5 को मैं वहाँ ले जाता हूँ 5 को मैं वहाँ ले के जाओंगा तो यह हो जाएगा negative 3 minus 5 हो जाएगा that is equal to minus 2 और m की value निकालेगे minus 2 upon 2 minus 1 is the answer of this question हमसे यही तो पूछा था find the value of m I hope यह आपको समझ में आयोगा let's proceed further यह question 3 इसका exercise के last questions है इसमें भी parts है six parts है देखे question बढ़ते हैं इनको word problem कहते हैं और word problem अक्सरी chapter में आते ही आती हैं कहते है from the pair of linear equation हमेश इनका solution निकाल ला है और इसने condition डाल दी substitution method से अगर condition नहीं होती तो मैं elimination method से करता है सबसे easy तो मुझे वही लगता है तो लीजे substitution पढ़ते हैं पहला का में equation बनानी पढ़ेगी यहां तो equation है ही नहीं equation कैसे है इसको ठीक से पढ़ते हैं कहते है difference of two numbers two numbers है one number is three times the other number find them देखे हमेशा याद रखने दो number में से छोटे number को x ले लेते हैं so let smaller number is x क्यों मैंने smaller को लिया क्योंकि देखो यह हमारे easy बन गया अच्छा bigger को ले लेते हैं यहां पे पहले तो मैं आपको समझा जाता हूँ bigger number जो है उसको मैंने y ले लिया अब दो equation बना ही नहीं रखी उसने पहले वो दो equation बनाते हैं देखे difference जब भी आता है ना तो हमेशे याद रखने difference का मतलब होता big number minus small number तो big number हमारा कितना है big number y लिया है मैंने तो y minus मैं x और यह बराबर है 26 के यह मेरा है first agree यह first equation है second equation के लिए यह पढ़ता है कहता है one number is three times the other यह जो statement है यह हमें second linear equation देगी तो three times कौन सा होगा बड़ा number ही होगा तो bigger number y लिया है तो y is equal to three times of x यह 3x हो गया so this is my second equation अब हम से क्या कहा गया है कि इनको simplify भी करना है solve करना है solution निकालना है तो देखे तो over easy बना हुए y तो already जो बना हुए है इसको मुझे क्या करना है put in this equation तो मैं यहां लिख देता हूँ put y is equal to three x in equation one मैं equation one यह मानी है तो in place of y मैं three x minus यह x as it is लिख देता हूँ this is equal to 26 2 x equal to 26 well I hope यह बहुत easy बन गया x की value यहां पे मुझे 13 मिल गी क्यानि कि जो हमारा number नहीं smaller वो 13 मिल गया अब मुझे क्योंकि दोनों number निकालना है तो यहां पे मैं लिख देता हूँ bigger number निकालते है देखे इस equation में in equation 2 हम यहां put करने वाले put x is equal to 13 और मैंने x जैसे 13 put करा तो यह 39 आ गया 39 is the bigger number well I hope यही तो हमारा question था question यह था कि find the smaller and bigger number first question आपको clear हो गया let's move further मैं लिख देता हूँ यहां पर I think जदा easy रहेगा smaller number जो है वो मैंने x माना है 13 हो गया और यहां पर bigger number जो है वो मैंने y माना है 39 हो गया next कर लेते हैं question number 3 का second part यह एक बार आया भी हो है अगें मैं important mark कर देता हूं इसको कहता है larger of two supplementary angle exceed the smaller by 18 degree अच्छा कभी आपको question समझ में नहीं आ जाए ना तो read it twice तो मुझे यह समझ में आ रहा कि यह दो angle है वैट two angle है तो without wasting time मैं पहले तो लिख लेता हूं let smaller angle अब x लो कुछ भी लो let smaller angle is x राइट फिर bigger angle जो है मैं y ले लेता हूं bigger angle is y degree में है correct अब यह कह रहा है देखिए according to जो 80 q मैं हकसर लिखता हूं according to question इसकी full form है यह statement बनाने के काम आएगा क्या statement बना रहा है कि तो larger angle है ना वो exceed करता है smaller को 18 degree से तो larger angle मैं ने y लिखा है यह smaller से 18 degree greater है यह मेरी first equation बन गी फिर क्या कह रहा है second equation क्या कह रहा है कि आप note करो इसने supplementary word यूज किया है अगर कोई आपको supplementary कहता है तो I hope यह आपको पता होगा supplementary जो angle होते हैं उनका sum 180 degree होता है तो यहां से इस concept को मैं यूज करके इन दोनों का जो sum है वो 180 degree लिखूँगा मेरी first equation यह होगी this is my second equation अब क्या करना है simplify करने के लिए मैं y की value यहां put कर देता हूँ इस equation में put y is equal to x plus में 18 क्यों कर रहे हैं substitution method को follow कर रहे हैं तो जहां जहां पर y है यानि कि मैंने लिखा x plus में 18 यहां पर is equal to 180 degree दो like terms हैं दोनों like term हैं तो इसको मैं लिख देता हूँ 2x 18 को transpose कर देते हैं 180 degree minus 18 और इसको 180 degree में से मैंने 18 minus किया 162 is the answer x निकाल लेते हैं 162 divided by 2 कर रहा 81 degree देखिए x 18 degree आया है राइट यह हमें y भी निकालना पड़ेगा तो यह तो x आ गया y कैसे निकलेगा यह कह रहा है y जो है ना वो x plus 18 है तो x plus 18 है यानि कि 18 की जगह पर मैं 80 में रख दूँ है 18 एड करा 99 degree is the value of y value of y का मतलब बीगर एंगल तो यहां पर आप आंचो लिख दीजिए smaller जो एंगल है वो हो जाएगा 18 degree और जो बीगर एंगल है वो हमारा बीगर एंगल दिखना जरूरी होगा वो हो जाएगा 99 degree I hope यह आपको समझ में आया होगा next question ले लेते हैं question number three का third part देखे यह question मैं आपको समझाता हूँ यह easy question है कहता भई यह one coach of a cricket by seven bats है और six balls है और 3800 रूपीज दा amount paid किया है so later see by three bats and five balls तो without wasting time जो पूछा है ना find the cost of one bat and one ball मैंने cost of one bat को x rupees माना है और cost of one ball को y rupees माना है पहला चीज़ तो यह कर लिया अब यह equation बनाने के लिए देखे इसमें दो equation बनेगी यह पहली equation हमें दे देगा seven bat और six ball देखे मैं क्या करने वाला हूँ seven ball और six bat जो है यह पहली equation आ जाएगी अच्छा दूसरी equation आपने note करी दूसरे case में three bat और five ball है three bat और five ball एक bat की अगर x cost है seven bat की I hope you are agree with me can I write seven x plus six y देखे मैंने कहां से लिखा है एक bat की x है तो यह होगी seven x एक ball की y है यह seven y होगी इसको मैंने first equation consider किया similarly यह अगर दूसरी equation मैंने कर रहा है उसमें three bats में तो three x plus में five y यह second है अब मेरे पास दो equation है मैं पहली equation से ना किसी भी equation से यानि कि इससे ले लेता हूँ यह जो पहली equation है इसमें से x की value निकाल लेता हूँ x की value कैसे निकालते थे कि मैं समझा देता हूँ आपको मैंने already इसको time save करने के लिए पहले लिखा है five y को transpose किया यहां आ गया three x बचा x को वापिस transpose किया so यह x की value मैंने यहां से निकाल ले है from equation two इस equation two में से x की value I am going to put now in equation one यानि की equation one में मैं अगर यह put कर देता हूँ तो देखिए जहां जहां x है ना वहां पे मैंने put कर रहा है कैसे कर रहा बताता हूँ इस 7 x की जगे पे क्या लिखा 7 into x की जगे पे यह value और यह 6y है यह as it is लिखा अब 7 को अंदर multiply करते हैं 7 into 1750 और 7 into 5 जब मैं inside इसको multiply करता हूँ तो यह multiply करने पर मेरा आ जाता है 7 into 1750 12250 किसे आया इन दोनों से multiply करने पर 7 into 5 किया 35 आ गया 3 नीचे है अब मेरा काम है इसके नीचे 1 है तो denominator बराबर करने के लिए उपर भी 3 से multiply किया नीचे भी 3 से multiply किया तो यह 6 into 3 यानि की 18 हो जाएगा common denominator 3 आ गया 38 end is हमारा right end side है आगे इसको simplify करते हैं यह दोनों देखो 6, 3 जा 18 होता हैं यह दोनों like time है लेकिन उससे पहले मैं इस 3 को transpose कर देता हूँ 3 को मैंने right side में लेके गया जब right side में लेके जाते हैं तो यह देखे मेरा आंचर क्या आ जाता है इस case में अगर आपने ध्यान दिया होगा तो 3 को यहां मैंने multiply किया right minus 35 plus 18 अगर इसको note करें तो यह आंचर आ गया मेरा 17y right अब इसको मैं आपको आगे समझा देता हूँ कैसे देखे इसकी play space minus का 17 आया यह वहाँ transpose करेंगे minus का हो जाएगा दोनों को minus 17y minus का 850 देखे minus 17 को transpose करा minus से minus cancel y की value 50 आया agree y की 50 आई इस equation को second equation में put कर देते हैं x निकालने के लिए तो 1750 और जहां जहां 5y था मैंने 5 into 50 करा simplify करने पर x 500 आया x is 500 y is 50 आई होप यही तो हमें निकालना था आपको लिखना बन x की जगह पे क्या रखोगे one bad cost और y की जगह पे one bowl की cost I hope यह आपको समझ में आ गया next question कर लेते हैं okay now we will do question number four three का four part है ठीक ही कहता है कि टेक्सी चार्जी इनने city consists of fixed मैं अंडरलाइन कर रहा हूं कुछ यह fixed charges की बात कर रहा है ठीक है आप कितने भी kilometer जाओ आपको इतना तो देना ही पड़ेगा जिसको आप कह सकते हो service charge फिर उसने एक बात कही है अगर आपने ध्यान दिया होगा 40 distance of 10 kilometer उसने pay करा 105 rupees देखे आपने अंडरलाइन किया लेकिन अगर आप 15 kilometer जाते हो तो 155 पे करते हो कहते है भी what are the fixed charges जो निकालना है ना उसको हम x ले लेते हैं x और y एक और चीज पूछ रहा है charges per kilometer और answer में हमें कह रहा है अगर 25 kilometer जाना हो तो कितना pay करना पड़ेगा सबसे अच्छी चीज क्या है कि जो निकालना है सबसे पहले उसको x और y ले ले लेते हैं तो लिजिए मैं इहां पर लिग लेता हूँ let fix fix charges जो होती ने टेक्सी वाले का उसको मैंने rupees x ले लिया correct अब बात कर रहा है कि बई per kilometer charges भी निकालना है per kilometer का क्या मतले fix का तो हमें समझ में आ गया तो one kilometer one kilometer one kilometer charges कितना लगेगा वो भी पूछ रहा है तो उसको मैंने rupees y माल लिया correct अब देखे दो equation बनानी है पहली equation के मैं लिख देता हूँ according to question देखे अब according to question के उतलो हमें linear equation बनानी है कैसे बनाएंगे यह कह रहा है कि यह ten kilometer जाने के लिए उसने one zero five rupees पे करे तो पहले ten kilometer जाने के लिए fixed charges तो देने देने पड़ेंगे यह लिजिए भया x लिख दिया उसका और फिर fifteen kilometer गया है तो one kilometer का उसने कितना pay किया है y rupees है तो अगर आप ten kilometer जाते हो तो ten into y करोगे ठीक है और total pay कितना कर रहा है आपने 105 rupees पे किया है तो यह आपकी equation one बन गई यह equation one बनी है कब देखो मैंने fixed charges तो आएंगे आएंगे चैब आप taxi में बैटके उतर जाओ यह तो देने देने पड़ेंगे फिर दूसरी equation देखते हैं दूसरी equation की बाद क्या कर रहा है यह कह रहा है मैं कर लेता हूं ज्यादा थोड़ा सा ज्यादा बैटर बता पाएंगे क्याता है अगर आपकी जरनी 15 km की है तो देखे 15 km अगर आप जा रहे हैं उस case में fixed charges तो देना ही देना पड़ेगा यानि कि X rupees देना पड़ेगा और 1 km की अगर Y है तो 15 को मैं multiply करूंगा Y से और इस case में उसने pay कराया 155 rupees यह मेरी second equation बन गी अब बड़ा easy equation बन गया हमें करना क्या है substitution method से करना है अगर नहीं होता लिखा होता है तो मैं तो elimination को prefer करता हूं लेकिन लीजी यह from this equation X निकालते हैं X निकाला रड़ी वहाँ transpose कर दिया 105-10Y यह जो equation आता है put in equation 2 यह equation 2 है वह यह correct इसमें put करेंगे तो मैं पहले equation 2 लिख भी देता हूं confusion ना हो 15Y is equal to 155 यह है in place of X मैं यह रखने वाला हूं 105-10Y यह X की जगह पे ध्यान रहे correct आपको confusion हो रहा है तो मैं दूसरी इंग से Y वाला लिख देता हूं और यह जो 15Y है ना यह मैंने अलग से लिखा this is equal to 155 यह दोनों like time है 5Y बचेगा 105 है ना इसको transpose कर देते हैं इधर transpose करेंगे तो क्या बन जाएगा 155-105 तो यह हमारा आजाएगा 5050 अगर 5Y 50 है तो Y की value आगी यहां से 50 divided by 5 that is equal to 10 यह Y की value आई है अब हमें X की भी निकालना पड़ेगा देखिए X कैसे निकालने किसी की equation ने put कर लेते हैं इसी में put कर देते हैं लीजी इन equation to क्या put कर रहे हैं put X sorry Y equal to 10 जो मैंने value निकाला है तो यह Y 10 यहां put करेंगे X plus में 15 और जहां-जह Y है वहां 10 this is equal to 155 X plus 150 is equal to 155 और X यहां से आ गया 155 minus में 150 that is equal to 5 I hope X के value आगी मैंने fixed charges निकाला पांच रुपए पर fixed charges है Y कितना निकाला 10 पर किलोमेटर जो है वह आपके 10 है लेकिन हमसे एक और पूछ रहा है अगर उसको 25 किलोमेटर की जर्नी करनी है तो क्या निकालना पड़ेगा तो लिजे 425 किलोमेटर जर्नी कोस्ट कितना पड़ जाएगा fixed charges तो उसको देना ही देना पड़ेगा यानि कि उसको पांच रुपए तो देने ही पड़ेंगे और एक किलोमेटर के हमने क्या निकाला अभी 10 रुपीज निकाला है 25 किलोमेटर उसको ट्रेवल करना है 25 into 10 25 प्लस में 250 और उसको जो अमाउंट पे करना है 255 रुपीज इतना अमाउंट उसको देना है बड़ा सस्ता है 25 किलोमेटर में तो टेक्सी वाला भोजादा ले लेता है लेजे नेक्स कर लेते हैं that is question number 5 यह वाला question है quite interesting देखें यह कहता है कि fraction की बात होगी fraction है वो rational number की तरह दिखते है लेकिन हमेशा याद रखना fraction rational में यह फरक है fraction हमेशा positive होते है हमें निकालना क्या है find the fraction जो चीज निकालनी है न उसको मैं हमेशा कहता हूँ x और y ले लिजी तो let numerator सबसे पहले बिना time based के भी fraction में क्या होता है उपर x ले लिया एक denominator होता है down वाला d4 denominator d4 down इन दोनों को अगर मैं fraction बना के देखूँ तो मेरा fraction बना x upon y अब question बढ़ते हैं कहता है if fraction becomes 9 by if 2 is added to both numerator में भी 2 add करते है denominator में तो देखी पहला question आपने according to question लिख रहा हूँ numerator में भी आपने 2 add करा और denominator में भी 2 add करा तो आपका जो fraction है 9 by 11 बन जाता है so let me write 9 by 11 here I hope यहां तक आपको clear हुआ next क्या करना पड़ेगा मुझे next है यह तो linear equation तो बनी नहीं linear equation बनाने के लिए cross multiply करते हैं तो यहां पर लिखेंगे on cross multiplication I hope यह आपने lower classes में किया होगा यह x plus 2 है 11 से multiply करेंगे यह हो जाएगा 11 और x plus 2 right y plus 2 9 के साथ करेंगे बराबर हो जाएगा 9 y plus 2 इसको simplify करते हैं 11 x plus 22 9 y plus 18 18 के लिखा यह दोनों से multiply होगा इसको transpose कर लेते हैं 11 x minus 9 y 22 को वहां पे ले जाते हैं 18 minus में 22 जब इसको मैंने simplify किया तो यह मेरा आंचर बना minus 4 this is our first linear equation I hope यह आपको समझ में आई होगी अब बात करते हैं second linear equation की लीजे लेट स्टार्ट second linear equation का कह रही है if 3 is added to both according to question दोबारा लिख देता हूं हमें 3 add करने के लिए किसमें both में numerator plus में denominator दोनों में 3 add कर दिया कहता है इस time पे 5 by 6 बन जाएगा यह 5 by 6 बनने के लिए agree same है cross multiply किया जाएगा on cross multiplication लिखना बहुत जरूरी होता है board exam है इसलिए द्यान रहे इसको इसके साथ simplify करेंगे 6 x plus 3 के बाहर आगया 5 जो है y plus 3 के बाहर आएगा multiply करते हैं this is 6 x this is 18 यह हो जाएगा 5 y plus 15 transpose करते हैं इसको यहां लेके आजाते हैं 6 x minus 5 y 18 को वहां लेके जाते हैं 15 minus 18 6 x minus 5 y is equal to minus 3 this is our second equation अब सिरफ हमारा game है इनको simplify करके x और y निकालना है right कैसे निकालेंगे सबसे पहला काम है किसी भी equation से हम x निकाल लेते हैं तो क्यों नहीं हम पहली equation से निकालते हैं तो लीजे first equation से हम निकाल लेते हैं कैसे ink मैं black ले लेता हूं from equation 1 इस equation में से यह क्या हो जाएगा 11 x को एक तरफ रखा minus 4 plus 9y आ गया x की value निकाली minus 4 plus 9y divided by 11 आ गया इसको put कर देते हैं equation 2 में put in equation 2 जब मैंने equation 2 में put करा याने कि इसमें यह complex जरूर बनेगा लेकर मैं easy कहूंगा इसको तो लिजे put करते हैं इस equation में put करते हैं जहाँ जहाँ पे x है 6 multiply by minus 4 plus 9y divided by 11 right minus 5y is equal to minus 3 अब एक काम करते हैं इससे अंदर multiply करते हैं 4 into minus 4 minus 24 और 6 into 9 यह होगा 54y और यहाँ पे नीचे 11 है यह 5y है इसके नीचे तो 1 है और यहाँ पे minus 3 है अब मुझे वहाँ पे 11 अगर बनाना है तो किस से multiply करना पड़ेगा उपर नीचे 11 से multiply करना पड़ेगा यह 55 बन गया तो मेरा answer बना 54y यहाँ से क्या आ गया 55y इसके नीचे आ गया 11 और यहाँ आ गया minus 3 अब मुझे क्या करना पड़ेगा अब मुझे एक ही काम करना है इस 11 को वहाँ ले जाता हूँ यह दोनो like term है तो minus 24 minus y बराबर है minus 3 into 11 अगर आप note करो तो minus 24 को भी transpose किया जा सकता है तो यहाँ पे ले जाते हैं यहाँ minus y और यह तो भी है minus 33 बना प्लस में 24 और आप agree करोगे minus y की value आगी यहाँ पे minus 9 y की value आगी 9 9 अगर आपका आंचवर आ रहा है that is a correct one अब भी है सबसे easy तो 9 आ गया तो x का तो को जुरूती नहीं है बड़े easily निकल जाते हैं इस equation में हम x पूट कर देते हैं अगर naming करनी है तो इस equation को हम third equation मान लेते हैं तो x की जगह पे देके value पूट करते हैं minus का 4 प्लस में 9 y कहाँ पे है y भी 9 है लेजिए 9y है तो 9 से multiply किया divide by 11 x की value minus 4 plus 81 by 11 77 को करा 11 से x की value 7 answer तो मेरे जगह ही नहीं बची कोई बात नहीं fraction क्या हो जाएगा fraction है x by y यानि की 7 by 9 अगर आपका answer आता है you will get full marks I hope ये आपको समझ में आया होगा लेजे last question कर लेते हैं इस video का और इस exercise का ये भी बड़ा quite interesting question लगा मुझे तो question बड़ा interesting अब बहुत बार आया हुआ है कहता है 5 years hence पहले इसको read किया है उनकी present is पूछ रहा है son की और father की अच्छा तरीका मुझे क्या लगता है कि हम मान लेते हैं present is कुछ है let present is of father or son तो father की मानते let present age of father और father की age को मैंने माना x years son की जो present age ही है present age of son इसकी मानी है why years अब भी आगे पढ़ते हैं देखिए 5 years hence यह इसका मीनिंग है 5 साल के बाद यह काम करेगा linear equation बनाने की according to question यूज करते है according to question के है after 5 years लिखना पढ़ेगा after 5 years जो father है उनकी age हो जाएगी I hope father's age हो जाएगी आपको पता है इसमें add करना पढ़ेगा x plus 5 ठीक है similarly after 5 years जो son की age है वह भी हो जाएगी y plus 5 years अब यह कहता है कि जैकब will be 3 times of the size time word का meaning होता है multiply यानि कि यह यह कहना चाहता है father है ना वह उसके son की age का 3 times होगा तो father की तो मैंने x plus 5 मानी है यह लिजी x plus 5 लिखा 3 लिखा as it is और son की मैंने y plus 5 लिखी है तो यह मैंने y plus 5 आ गया simplify करते हैं x plus 5 as it is is 3 को multiply किया 3y is 3 को multiply किया plus 15 इसको अगर हम transpose करते है x minus 3y y को अगर मैं वहाँ पे send करता हूं 15 minus 5 देखिए हमारी पहली equation ready है that is x minus 3y is equal to 10 I hope यह आपको समझ में आया होगा in change करके आपको next 80 को बताता हूं next 80 को का मतलब है second equation का कहते है 5 years ago ago का मीनिंग पहले होता है second equation बनाते है before 5 years ago father age to father की age है उसको मैंने minus कर दिया present में से ago का मितलब x minus 5 कर दिया similarly 5 years ago sun की age जो है अगर आम वह करेंगे तो y minus 5 आ जाएगा वह भी लेकिन वह कहता है कि उस case में 7 times था इसकी sun की age का तो जो father है वह उस time पे 7 times का मतलब है 7 into sun age तो यह जो x minus 5 है इसको एक तरफ रखा 7 y minus 5 एक तरफ रखा simplify करते हैं 7 into y 7y 7 into minus 5 35 अब हमें वही transpose करते हैं 7y को यहां लेके आ जाते हैं x minus 7y उसके बाद आपने note किया minus 5 को वहां लेके जाते हैं minus 35 plus 5 हो गया okay on transposing तो हमारी linear equation बन गी 7y और यह हो गया minus का 30 अब देखिए यह हमारी second linear equation बन गी अब next game क्या है हमें तो दोनो linear equation मिली है इसको तो simplify करना बाकी है simplify करना बाकी है तो इसके लिए हम लेजी next ले लेते हैं substitution method क्या कहता है किसी एक value से linear equation की value लेके और इसको simplify कर दीजिए तो लिजे simplify करते हैं कैसे मैं आपको समझा देता हूं from this x निकालते हैं तो लिजे यहां से x निकाला x is equal to हो गया 10 minus 3 वहां जाएगा plus का 3y हो जाएगा इसको put कर देते हैं equation 2 में तो यहां लिख देता हूं put in equation 2 equation 2 में put करा अब आ जाएगा x की place पे हम क्या रखेंगे 10 plus 3y यह लिजे 10 plus 3y रखा minus 7y as it is रखा यह है minus का 30 इसको like time है simplify किया 10 minus 4y is equal to minus 30 10 को transpose कर देते हैं minus 4y is equal to minus 30 into minus 10 well यह तो बड़ाईजी हो गया minus 4y minus 40 के बराबर है y आ जाएगा minus 40 upon minus 4 10 आ गया यानि कि जो sun है 10 is मेरा answer आ गया अगर यह sun का आ गया x तो और भी easy है x की value निकाल लेते हैं किसी भी equation पूट कर लेते हैं इसी में पूट कर लेते हैं तो यह हो जाएगा x is equal to क्या हो जाएगा यह सबसे अच्छी बात है कि इसी में पूट करते हैं x plus 10y है तो 10 plus मैं 3 into y की जगे पे 10 करा और 40 आ गया हमें son और father दोनों की age का पता लग गया यही तो question था यह हो जाएगा 40s well I hope आपको यह समझ में आया होगा so with this our this exercise is over thank you very much next exercise next video में करेंगे में 2